खास मुलाकात में हम आपको आज मिलवाने जा रहे हैं सरपंची चुनावों में हलका गिल में पड़ते बसंत एवेन्यू से बांसुरी चुनाव चिन्ह पर चुनाव लड़ रही हरप्रीत रिपु गिल से, जिनका कहना है कि वह विकास के मुद्दे पर चुनाव लड़ रही हैं। चलिए मिलते हैं हरप्रीत रिपु गिल से और उनसे जानते हैं उनके इलाके की मुश्किलों के बारे में।
जैसे कि हम सभी जानते हैं कि पूरे Punjab में सरपंची के इलेक्शंस होने जा रहे हैं थर्टी दिसंबर 2018 को। आज हम पहुंचे हैं बसंत एवेन्यू में मिसेस रिपु गिल के घर, जो एक बहुत बड़ी कैंडिडेट है इस इलेक्शंस को लड़ने के लिए। वो भी एक बहुत बड़ी दावेदार माने जा रही हैं, जिनका चुनाव चिन्ह है बांसुरी। तो चलिए उनसे ही बात करते हैं। Hello ma'am, welcome to Times Punjab TV.
Thank you so much.
Political line में आपका इंटरेस्ट कैसे बना और ये क्या आपका पहली बार है कि आप इलेक्शंस में एज अ कैंडिडेट उतर के आए हैं?
बिल्कुल, ये मैं फ़र्स्ट टाइम इलेक्शंस जो है वो लड़ रही हूँ। uh, इस लाइन में आने का मेन मेरा मुद्दा था हमारी सोसाइटी, because मैं पहले ही एक फाउंडेशंस हम रन कर रहे हैं, डिफरेंट डिफरेंट फाउंडेशंस में हम काम कर रहे हैं, तो we are working for people already. But जब हमें कांग्रेस हाई कमांड ने ये कहा कि हाँ you have a reservation for fifty percent, तो उसके बाद I have plan कि नहीं मुझे भी कुछ करना है अपनी सोसाइटी के लिए। That is why I stepped into it.
तो मैम हमने सुना है कि आप बहुत बड़े सोशल वर्कर हैं, काफ़ी टाइम से आप सोशल वर्क्स में इन्वॉल्व हुए हुए हैं, तो पॉलिटिकल लाइन में आने का आपका एकदम से कैसे मतलब मन हुआ कि आपने पॉलिटिकल लाइन में भी उतरना है?
देखो, सोशल वर्क मैं पिछले तकरीबन दस साल से कर रही हूँ और सोशल काम करते करते आप इतने ज़्यादा गट्स आप में आ जाते हैं कि आपको लगता है कि नहीं अब आप जो है ये सियासी जो दौर है इसमें भी आप उतर सकते हो। तो एक छोटी सी उम्मीद लेके अपने एरिया के लिए मैं इसमें आई हूँ।
तो मैम फैमिली से आपको कितना सपोर्ट मिला इस पॉलिटिकल लाइन में आने के लिए?
Uh, मैं आपको एक बात बताऊंगी, I am really thankful to my husband, उससे ज़्यादा I am really thankful to my mom in law, जिनका ये अपना उनका एक ड्रीम था कि वो पॉलिटिक्स में आए। तो सबसे ज़्यादा जो पीछे मेरे सपोर्ट है वो मेरी मदर इन लॉ है, जिन्होंने मुझे इस साइड आने के लिए प्रेरित किया।
तो मैम फैमिली बैकग्राउंड में भी कभी किसी ने पॉलिटिकल लाइन में इंटरेस्ट लिया हुआ है?
या जो मेरी आ, मतलब मेरे पेरेंटल साइड है वहाँ पे हम सब like we belong to Jalalabad, Muktsar, Firozpur वाली साइड पे, तो वहाँ पे आप ये कह लो कि खून में ही पॉलिटिक्स है, तो वहाँ पे भी हमारी सरपंचगियाँ चल रही हैं, तो इसीलिए शायद खून में था तो वो खून उबल गया।
मैम जैसे अब आप इलेक्शंस पास आने वाले हैं, डोर टू डोर कैंपेनिंग तो आपकी अब ज़ोरों शोरों से चल रही होगी, तो कैसे आपको सबकी तरफ से, स्पेशली बसंत एवेन्यू जो आप एरिया कवर कर रहे हैं, कैसा रिस्पांस मिल रहा है सबकी तरफ से?
अ, मेरा जो एरिया है बसंत एवेन्यू, मुझे पहले ही बहुत ज़्यादा प्यार करता है क्योंकि उनको पता है कि ये हर किसी की छोटी से छोटी ज़रूरत के लिए भी आके खड़ी हो जाती है। तो जब उन्होंने सुना कि अच्छा अब ये पॉलिटिक्स में भी आ रही है और सरपंच के इलेक्शंस के लिए आ रही है, तो उन्होंने मुझे बहुत अच्छे से welcome किया and everybody is with me and I am so happy and glad.
Ma'am, Basant Avenue area में अब तक आपको क्या मतलब ब्लैक लगता है कि किस चीज़ से बसंत एवेन्यू पीछे है? अभी जैसे हम लुधियाना में देखते हैं स्मार्ट सिटी बन चुका है, काफ़ी डेवलपमेंट्स भी हुई हैं, तो बसंत एवेन्यू को आप किस नज़र से देखते हैं कि आप जब अ, अगर आप इस इलेक्शंस में जीत जाते हैं तो आप क्या क्या यहाँ पे करवाएंगे, क्या क्या डेवलपमेंट्स यहाँ बसंत एवेन्यू में हमें देखने को मिलेंगी?
देखिए, जब आप यहाँ पर आए तो आपने देखा होगा it's a beautiful area, इतने अच्छे घर हैं और इतने सुंदर बने हुए हैं। बट यहाँ पे हमारी जो मेन मुद्दे हैं वो हमारे हैं सड़कें, हमारी स्ट्रीट लाइट्स, सीवरेज हमारा, अ, और मैं कह देती हूँ कि जैसे हमारे यहाँ पे डॉग्स हैं, जो स्ट्रीट डॉग्स हैं, वो हमारे मेन मुद्दे हैं यहाँ के। तो मुझे है कि इस बार अगर मैं आ रही हूँ तो अपने एरिया को इन सारी चीज़ों से मैं निजात दिलाना चाहूँगी।
तो मैम, सबसे सपोर्टिव हैंड आपको किसका लगता है कि आने वाले टाइम पे अगर आप ये इलेक्शंस विन करते हैं तो अ, क्या आपको लगता है कि जैसे अ, हमेशा एक निशान उठता रहता है, एक सवाल उठता रहता है यहाँ की गवर्नमेंट के ऊपर, यहाँ की पुलिस के ऊपर भी स्पेशली, तो आपको लगता है कि उस चीज़ में आपको फुल सपोर्ट मिलेगा आने वाले टाइम पे?
अ, बिल्कुल, देखिए ये बहुत ही गलत बात है कि गवर्नमेंट सपोर्ट नहीं करती। गवर्नमेंट आपको पूरा सपोर्ट करती है, आपकी जो पुलिस है वो भी आपको पूरा सपोर्ट करती है। शर्त यह है कि आप ईमानदार होने चाहिए, ठीक है। अगर आप में ईमानदारी है तो सब आपके साथ है। अगर आप पॉलिटिक्स में भी, राजनीति में भी राजनीति करोगे तो शायद आप इस चीज़ से पीछे रह जाते हो।
सबसे ज़्यादा आप अगर आप ये इलेक्शंस में जीतते हैं तो आप बसंत एवेन्यू में मेनली आप क्या चीज़ है जिसको आप फोकस करेंगे और जिसे आप चेंज करना चाहते हैं आने वाले टाइम पे?
देखो, सबसे पहले तो मैंने आपको बोला कि मेरी जो ये प्रॉब्लम्स हैं, मेरी स्ट्रीट्स, मेरी स्ट्रीट लाइट्स और सीवरेज, प्लस उससे सबसे ज़्यादा ज़रूरी है यहाँ पे the security of this area, क्योंकि जो यहाँ पे it's a very far off थोड़ा सा एरिया ये लोनलीनेस में आ जाता है, तो जहाँ पे लेडीज़ बहुत इनसिक्योर हो जाती हैं क्योंकि अकेले निकलना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। तो मैं गुजारिश करूँगी यहाँ पे सरकार को कि जो पेट्रोलिंग वैन्स है हमारी वो यहाँ पे आएँ, प्लस जो है हमारे सीसीटीवी कैमराज है, I will definitely go for them क्योंकि सीसीटीवी कैमरा से हमें बहुत हेल्प मिलती है, so I will go for that also.
एक चीज़ मैम और बताइए, जैसे हम ना अ, हमें सुनने को मिलता है कि जो थोड़ी रेप्यूटेड फैमिलीज़ होती हैं उन लोगों को थोड़ा कम इंटरेस्ट होता है कि वो अपने घर की लेडीज़ को पॉलिटिकल लाइन में जाने के लिए वो फोर्स करें, तो आपको भी कहीं ये चीज़ फील होती है कि ऐसा है कि रेप्यूटेड फैमिलीज़ की लेडीज़ पॉलिटिकल में नहीं आना चाहती?
नहीं, ये बहुत ही पुरानी और तकियानूसी बातें हैं कि रेप्यूटेड फैमिली से लेडीज़ नहीं आती। देखो, अगर एक एजुकेटेड लेडी आगे नहीं आएंगी आज के डेट में तो हम कैसे चाहते हैं कि डेवलपमेंट हो जाए? वुमेन एम्पावरमेंट क्या है? अगर आप सपोर्ट करते हैं, आपकी फैमिली आपको सपोर्ट करती है, तो मुझे लगता है कि आपको किसी चीज़ का डर नहीं है। If you are clear by your heart then you should go ahead.
Ma'am, एक चीज़ और हमसे, हम आपसे पूछना चाहेंगे, जैसे आपका चुनाव चिन्ह है बांसुरी, कृष्ण जी के एक बहुत सुंदर इंस्ट्रूमेंट माना जाता है, तो इस आ, मतलब आपके माइंड में ये कैसे आया कि ये चुनाव चिन्ह को स्पेशली आपने अपने लिए ही एज अ कैंडिडेट आपका चुनाव चिन्ह आपने ये रखा है?
मैं बिल्कुल सच बताऊंगी आपको, मैं कान्हा जी की बहुत बड़ी भक्त हूँ और कान्हा जी की बांसुरी देखते ही मैंने कहा कि मुझे तो कान्हा जी की बांसुरी लेनी है and everybody was looking at me कि कान्हा जी की बांसुरी।
ओके।
मैंने कहा मुझे कान्हा जी की बांसुरी चाहिए, तो किसी और ने कहा नहीं नहीं टॉर्च ले लो। मैं क्या नहीं चलो हम ना अ, सोचते हैं, मैं शशोपंच में आई कि टॉर्च ज़्यादा ईजी है लोगों को बताना, बट जब मैंने वहाँ पे बोला वो कहते हैं नहीं जी टॉर्च तो किसी ने ले ली है। तो मैंने कहा ये तो मेरे कान्हा जी का आशीर्वाद है जो मेरे पे आ गया, तो मैंने कान्हा जी की बांसुरी को ही अपना चुनाव चिन्ह बनाया है।
तो मैम कान्हा जी की ब्लेसिंग्स तो डेफिनेटली आपको मिलने ही वाली है।
बिल्कुल, क्योंकि कान्हा जी मेरे इतने साथ हैं तो उनकी ब्लेसिंग्स हमेशा अपने बच्चों के साथ रहती हैं। तो मैं बाकी सबसे भी यही अपील करूंगी कि कान्हा जी की बांसुरी पे ही मोहर लगाएं और जो ये हम अपने एरिया में डेवलपमेंट करना चाहते हैं उसको पूरा कर सके। बस इसी विश्वास के साथ मैं आप सबसे ये वोट अपील करती हूँ कि प्लीज़ मुझे थर्टीएथ को कान्हा जी की बांसुरी के ऊपर मोहर लगा के जिताएं ताकि हम अपने एरिया की डेवलपमेंट कर सकें।
लास्ट में बस आपको ये कहना चाहेंगे, जो ऑपोजिट पार्टीज भी हैं जो आपके खिलाफ ऑपोजिट उसमें खड़े हुए हैं एज ए कैंडिडेट, स्पेशली हम चाहेंगे कि इलेक्शंस बिल्कुल पीसफुली हो जाएं, तो आप उन सबको भी कोई मैसेज दीजिए कि जो अब इलेक्शंस आने वाले हैं उनको वो पीसफुली हैंडल करें।
या अ, मैं जो मेरे ओपोनेंट्स हैं, ओपोनेंट्स सिर्फ हम पॉलिटिकल वे में कह सकते हैं, बट वो सारे हमारे अपने ही हैं क्योंकि वो सारे ही इस एरिए में से हैं। सो मेरे भाई, मेरी बहनें जो भी इसमें हम लड़ रहे हैं इस सरपंचगी को, सब इसकी डेवलपमेंट करना चाहते हैं। तो मैं बस सबको यही कहूँगी कि बड़े पीसफुली और बड़े प्यार से हम इस चीज़ को हैंडल करें, इसको इतना बड़ा इशू नहीं बनाएं कि हम अपना किसी को देखें तो हम कहें कि हम इसको बुलाएं नहीं। तो बड़े प्यार से, बड़े आराम से अपने घर में रह के अपने घर की बात हम संभालें।
Thank you so much ma'am अपना प्रेशियस टाइम हमें देने के लिए, and all the very best for upcoming elections. तो ये थे हमारे साथ मिसेस रिपु गिल, बसंत एवेन्यू के कैंडिडेट जो थर्टी दिसंबर को सरपंची के इलेक्शंस में खड़े होने वाले हैं। तो बसंत एवेन्यू के सारे रेजिडेंट्स से हमारी अपील है कि पीसफुली इलेक्शंस में आइए, अपना वोट इनको दीजिए और बांसुरी को स्पेशली जिताइए। कैमरामैन अमनदीप के साथ शिप्रा पसरीजा, Times Punjab टीवी।